एक और झटपट सी recipe के साथ मैं लौटी हूँ, जिसका नाम है paneer rolls. फटाफट से बनने वाली ये recipe बहुत ही आसान है, जो कॉकटेल पार्टीज़ करते रहते हैं या फिर घर में आए गए गेस्ट पे इम्प्रेशन जमाना चाहते हैं तो इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। recipe इतनी इजी है कि कोई बच्चा भी बना ले, पर टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करने ज़रूर हैं तो इस वीडियो के एंड तक बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे पनीर लिया है 200 ग्राम, उसमें से सिर्फ 100 ग्राम मैंने यूज़ किया है। दो की सर्विंग के हिसाब से 100 ग्राम पनीर इनफ है। उस पनीर को इस तरीके से कट करना है मीडियम साइज़ क्यूब्स में। ये पैकेट का पनीर ही यूज़ कीजिएगा इस recipe में, अगर आप फ्रेश पनीर यूज़ करेंगे ना तो वो टूट जाएगा। तो इस तरीके से क्यूब्स कट कर लीजिए। अब एक पैन लेना है और उसमें डालना है छोटा सा टुकड़ा बटर का। आप घी और ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर बटर से ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। बस अब फ्लेम को लो कर देना है, मसाले ऐड करने हैं। नमक मैंने यहाँ पे ऐड किया है स्वाद अनुसार, आधा टीस्पून चाट मसाला, साथ ही एक चौथाई टीस्पून रेड चिली पाउडर। ढेर सारा चॉप किया हुआ हरा धनिया ऐड करना है और अच्छे से सौटे करना है। मसालों को ज़्यादा रोस्ट नहीं करना, तकरीबन 30 सेकेंड। बस इसके अंदर फिर पनीर के जो क्यूब्स हमने रेडी किए थे वो ऐड कर देंगे। अब लो टू मीडियम फ्लेम पर पनीर को ना अच्छे से कोट करना है इस मसाले में, सौटे करना है अच्छे से, ताकि ये जो पनीर है इस मसाले में एक तो पक जाए और साथ ही जो ये मसाला है अच्छे से पनीर पे कोट हो जाए। इसे रोस्ट करने में तकरीबन आपको 3 से 4 मिनट लगेंगे। उसके बाद फ्लेम को ऑफ करके इसे प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। पनीर क्यूब जब तक ठंडे होते हैं हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे 2 ब्रेड लिए हैं और उसकी जो साइड्स हैं उनको कट कर दिया है। ये जो साइड्स हैं इसे फेंकिएगा मत, ये ब्रेड क्रम्स बनाने के काम आ जाती हैं। अब एक एक ब्रेड करके क्या करना है, इसे रोल करना है बेलन की मदद से, ताकि ये बिल्कुल फ्लैट हो जाए। चारों साइड से, चारों कॉर्नर से बिल्कुल इसे फ्लैट करना है। इस recipe में फ्रेश ब्रेड का यूज़ करें क्योंकि फ्रेश ब्रेड जो है वो टूटती नहीं है। फ्लैट करने के बाद किसी नाइफ से या पिज़्ज़ा कटर की मदद से इस तरीके से इसे कट करना है। अब एक ब्रेड स्लाइस से 3 पीस आपके रेडी हो गए हैं। अब एक ब्रेड की कटिंग में एक पनीर का पीस रखना है और ब्रेड के पीस को इस तरीके से रोल अप करना है ताकि पनीर का पीस जो है अच्छे से कवर हो जाए ब्रेड में। और इसे स्टिक करने के लिए एक टूथपिक लगा देनी है। सेम स्टेप फॉलो करना है, पनीर का पीस रखना है, ब्रेड को रोल अप करना है और एक स्टिक लगा देनी है। ऐसे ही सारे paneer rolls रेडी कर लेने हैं। अब एक पैन लेना है, उसमें डालना है बटर ढेर सारा। इसमें भी आप घी या ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। बटर को पैन में चारों साइड अच्छे से फैलाना है। अब एक एक करके इसमें paneer rolls जो हमने तैयार किए थे वो इसमें डालेंगे और अलट पलट के दोनों साइड से फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन कलर होने तक। इसे सेकने के लिए ना फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना, ये अच्छे से क्रिस्प भी हो जाएंगे और गोल्डन ब्राउन कलर भी बहुत अच्छा आएगा। इसे सेकने में तीन चार मिनट लग सकते हैं, पर ये बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे अगर आप थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे तो। तो तैयार है हमारे paneer rolls, no time snack recipe. इसे झटपट बनाइए और सबको खिलाइए। मेरे घर पे तो सबको ये recipe बहुत पसंद आई है। ये इनोवेटिव recipe ज़रूर ट्राई करें और मेरे साथ शेयर करें अपने कमेंट कि कैसी लगी आपको ये recipe. मैं मिलूंगी ऐसी ही ज़बरदस्त और इनोवेटिव recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.